दोस्तों, आज बारी है O. Henry की कहानी की और आज की कहानी का नाम है October and June. तो बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी। कैप्टन ने दीवार पर लटकती तलवार को बड़ी ही उदास निगाहों से देखा। पास की अलमारी में उसकी धुंधली पड़ चुकी वर्दी पड़ी थी। मौसम और सेवा के कारण दागी और छिन्न भिन्न हुई। कितना अरसा बीत गया लगता था उन युद्ध के चेतावनी संकेतों के बाद। और अब अपने देश के संकट काल के समय में अपनी योग्यता का प्रमाण देने वाला ये अनुभवी कैप्टन एक औरत की मदभरी आंखों और मुस्कुराते होठों के आगे सिर्फ एक समर्पण बनकर रह गया था। वो अपने शांत कमरे में बैठा था और उसके हाथ में उस औरत का पत्र था जो उसे अभी अभी मिला था। वही पत्र जिसने उसकी निगाहों में एक उदासी भर दी थी। उसने उस मारक पैराग्राफ को एक बार फिर से पढ़ना शुरू किया। आपके इस आदर को जो आपने अपनी पत्नी बनने का आमंत्रण देकर मुझे बख्शा है, उसे मैं अस्वीकार करती हूँ, क्योंकि मैं महसूस करती हूँ कि मुझे सब कुछ खुले मन से कहना चाहिए। इस अस्वीकार का मेरी नज़रों में जो कारण है वो है हमारी उम्र में इतना बड़ा फ़र्क। मैं आपको बहुत बहुत चाहती हूँ, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी शादी सफल नहीं हो पाएगी। मुझे इस बात को लिखते हुए बड़ा ही अफसोस हो रहा है, लेकिन मेरा विश्वास है कि सही कारण बताने की मेरी इस ईमानदारी की आप ज़रूर तारीफ़ करेंगे। कैप्टन ने एक ठंडी आह भरी और अपना सिर अपने हाथों पर झुका लिया। ये सच था कि उनकी उम्र के बीच कई बरसों का फासला था, लेकिन वो काफ़ी शक्तिशाली और कठोर था। उसका मान सम्मान था, उसके पास दौलत भी थी। क्या उसका प्यार, उसकी देखभाल और उसकी क्षमताएं भी उससे उम्र का सवाल भुलवा नहीं सकती थीं? और फिर उसे इस बात का पक्का यकीन था कि वो भी उससे मोहब्बत करती थी। दो घंटे बाद वो अपनी जिंदगी के सबसे बड़े संघर्ष के लिए तैयार खड़ा था। उसने टेनेसी के प्राचीन दक्षिणी नगर की गाड़ी पकड़ी। उसकी प्रियतमा वहीं रहती थी। जब कैप्टन उस पुरानी हवेली के दरवाजे में भीतर घुसकर बजरी के रास्ते पर आगे बढ़ा, उस वक्त थियोडोरा डेमिंग सीढ़ियों पर बैठी गर्मी की उस सुहानी शाम का आनंद ले रही थी। वो बड़े ही मुस्कुराते हुए कैप्टन से मिली। उसके चेहरे पर किसी भी तरह की परेशानी के भाव नहीं थे। उसने कहा, मुझे आपके आने की उम्मीद नहीं थी, पर अब जब आप आ ही गए हैं तो मेरे साथ बैठिए। क्या आपको मेरा पत्र नहीं मिला था? मिला था, कैप्टन ने कहा, और उसी के लिए मैं यहाँ आया हूँ। मैं तुमसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ थियोडोरा, अपने जवाब पर एक बार फिर से विचार कर लो प्लीज़। क्या तुम मेरे लिए इतना नहीं कर सकती? थियोडोरा ने सिर हिलाते हुए कहा, अरे बिल्कुल नहीं, अब उसका सवाल ही नहीं उठता। इसमें कोई शक नहीं कि मैं आपको बेहद पसंद करती हूँ, लेकिन शादी से बात नहीं बनेगी। मेरी उम्र और आपकी उम्र, लेकिन अब मुझसे फिर से वही बात मत कहलवाइए। मैंने अपने पत्र में सब कुछ लिख तो दिया ही था। कैप्टन का चेहरा लाल हो गया। थोड़ी देर वो खामोश रहा और शाम के धुंधलके में शून्य में निहारता रहा। भाग्य और समय ने उसके साथ बड़ा ही दगा किया था। उसके और उसकी खुशी के बीच बस ये कुछ साल आकर पता नहीं क्यों अटक गए थे। थियोडोरा ने हाथ आगे बढ़ाकर बड़े ही प्रेम से उसका हाथ थाम लिया। फिर वो विनम्र स्वर में बोली, आप इसे इतनी गंभीरता से मत लीजिए प्लीज़। जो भी हो रहा है वो सबके अच्छे के लिए ही हो रहा है। मैंने इस बात पर बहुत सोच विचार किया है। सच मानिए, एक दिन आप खुद महसूस करेंगे कि मैंने आपसे शादी नहीं की, ये हम दोनों के लिए बहुत अच्छा ही साबित होगा। हो सकता है थोड़ी देर के लिए ये शादी आपको भली महसूस हो, लेकिन ज़रा सोच कर देखिए, कुछ ही सालों के बाद हमारी रुचियां कितनी अलग अलग हो जाएंगी। हम में से एक अंगीठी के पास बैठकर कुछ पढ़ना पसंद करेगा, या फिर हो सकता है अपने गठिया या दिमागी थकावट का इलाज करना चाहे, जबकि दूसरा नृत्यों, थिएटरों और रात को देर तक चलने वाले डिनर पार्टियों के लिए पागल हो रहा होगा। नहीं मेरे प्यारे दोस्त, अगर इसे जनवरी और मई ना भी माने तो भी इसे October और जून के शुरुआत का मामला तो माना ही जा सकता है। लेकिन तुम समझते क्यों नहीं हो थियोडोरा? जो तुम चाहोगी कि मैं करूं, मैं वही सब कुछ करूंगा, हमेशा करूंगा। तुम्हारे लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूं। अगर तुम चाहोगी कि मैं। नहीं कैप्टन, आप नहीं करेंगे। आपको अभी ऐसा लग रहा है कि आप कर लेंगे, लेकिन मैं जानती हूं कि आप नहीं कर पाएंगे। इसलिए प्लीज़ दोबारा ये बात मुझे मत कहिएगा। अब कैप्टन पूरी तरह से हार चुका था। उसने नॉर्थ की तरफ जाने वाली गाड़ी उसी रात पकड़ ली। अगली शाम वो अपने कमरे में वापस पहुंच चुका था। वो रात के खाने के लिए कपड़े बदल रहा था और अपनी बो में सफ़ेद टाई बांध रहा था, और उसी दौरान वो अपने आप में ही कुछ कुछ बड़बड़ाता जा रहा था। अपने सिर की कसम, लगता है थियोडोरा ठीक ही कह रही थी। कोई भी आदमी इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि वो बहुत ही जवान और खूबसूरत है, लेकिन बड़े खुले मन से भी हिसाब लगाया जाए तो भी अट्ठाईस से कम तो क्या होगी। इतना कहकर उसने एक ठंडी सांस ली। और अब कहानी को ख़त्म करने से पहले आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि कैप्टन सिर्फ उन्नीस साल का था। उसे अपनी तलवार निकालने की कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी, सिवाय एक बार के, और वो भी उसने एक फंक्शन के दौरान परेड ग्राउंड में निकाली थी। यूं कहा जा सकता है कि स्पेनिश अमेरिकन युद्ध की तरफ बढ़ने में वो उसकी आखिरी सीमा थी।
दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।